हेलो जी, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से welcome है आपके अपने चैनल में। और एक साफ़ सुथरी सी बिना फैली किचन में आपका welcome है, क्योंकि जब किचन एकदम साफ़ सुथरा होता है ना, सुबह सुबह जब हम सोकर उठते हैं तो किचन में काम करने में ना मज़ा आता है। और रात को अगर फैला हुआ किचन छोड़ दे और सुबह उसको करे साफ़ तो कितना मतलब आप ही मान कर ले चलिए कि सुबह का एक घंटा तो उन्हीं कामों में जो है वो हमारा वेस्ट हो जाता है। और वेस्ट हुआ इसका मतलब हमारा हर काम जो है वो बहुत ज़्यादा लेट हो गए हैं। तो इस वक्त लग गई हूँ किचन में अपने काम में और मैं बना रही हूँ छोले। तो प्याज और टमाटर, हरी मिर्च और लहसुन एक साथ ही मैं पीसने वाली हूँ। वरुण अपना रेडी हो रहा है, उसको मैं धीरे धीरे करके सारी चीज़ें सिखाती रहती हूँ। डेली बेसिस तो नहीं कहती, लेकिन कभी-कभी जैसे दो तीन दिन की छुट्टियाँ होती हैं या अब अभी जो गर्मी की छुट्टियाँ होने वाली उन छुट्टियों में आप ये मान के चलिए कि उसको कुछ ना कुछ जो है नई चीज़ मैं सिखाती ही रहती हूँ, ताकि सेल्फ डिपेंडेंट बन जाए। बच्चा बड़ा हो रहा है तो उसको चीज़ें आनी चाहिए। और वैसे भी कोई ना कोई जो है बच्चा अगर अपने काम भी खुद कर लेता है तो हमें भी हेल्प हो जाता है और बच्चे भी बहुत सारी चीज़ें वो धीरे धीरे सीख जाते हैं। हर वक्त ज़रूरी नहीं है कि कोई भी काम हो और माँ वहाँ पर जो मौजूद हो और वो उसके लिए वो काम करे। सेल्फ डिपेंडेंट बनाना भी बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आजकल तो हर कोई छोटे छोटे बच्चों को भी सेल्फ डिपेंडेंट बनाना शुरू कर देता है। छोटी उम्र में ही बच्चों को जो है वो काम लगाना शुरू कर देता है, अपने अपने काम सिखाना शुरू कर देता है, जो कि जिसे हम ए डी एल बोलते हैं, एक्टिविटीज़ ऑफ डेली लाइफ। जो डेली लाइफ की हल्की फुल्की बच्चों के लिए जो एक्टिविटीज़ होती है ना, हम वो बोलते हैं, जो कि एकदम सही है, बच्चों को जो है अच्छे से सिखाना चाहिए। और वही मैं जो है वो सिखाती रहती हूँ। वरुण को भी मैंने टाइम से सारी चीज़ें सिखाई थी और हिमांक को भी धीरे धीरे मैं सारी चीज़ें जो है वो सिखा रही हूँ। प्रॉपर ज़्यादा नहीं, जैसे प्रॉपर सामान जो है, जैसे उसके जूते, उसके खुद के जूते चप्पल हैं, उसको अलमारियों में अच्छे से लगाना, उसका स्कूल का बैग है या स्कूल की नोटबुक्स वगैरह है, उसकी पेन पेंसिल रेजर, एटलीस्ट अपना बैग पैक करना, अनपैक करना, स्कूल से आते ही टिफ़िन उसमें सिंक में रखना, ये सारी चीज़ें जो है छोटे छोटे बच्चों को सिखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो जी यहाँ पर जो है बातें करते करते ये देखिए तड़का हमारा लग गया है और ज़्यादा तेल मैं तड़के में यूज़ नहीं करती हूँ। बहुत सारे कमेंट आते हैं दी आप तड़के में कौन सा तेल यूज़ करते हो, तो जी मैं अ, अभी काफ़ी सालों से हम सरसों का तेल ही जो है वो यूज़ कर रहे हैं। कभी कभी पहले देसी घी का तड़का लगता था, कभी कभी बीच में तो रिफाइंड जो है वो यूज़ करना शुरू कर दिया था, लेकिन अभी करीबन छः सात साल से हम लोग जो है सरसों के तेल का ही तड़का लगाते हैं। घर की सरसों होती है तो वो निकलवा लेते हैं, घर का तेल हो जाता है। अगर घर की सरसों नहीं होती है तो फिर जो है बाहर से हैफर्ड वगैरह से या फिर किसी भी स्टोर से जो है पाँच लीटर की बॉटल जो मैं मंगवा लेती हूँ।
और उसी से अपना काम जो है वो चलाते हैं। देसी घी में तो कभी कभी तड़का लगता है। और यहाँ पर जो एक स्लॉट मैंने लगा के रखा हुआ था, मतलब कल रात को मैंने धो दिए थे, तो अभी सुबह सुबह इनको भी मैं सुखा देती हूँ। अच्छा, एक टैब क्लीनर होता है, मुझे जैसे जो ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन होती है जिसके पास है, क्योंकि आप लोगों के कहने से ही मैंने ये ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन ली है। तो और ये देखो, ये आंधी तूफान, आप ये मान के चलिए पीछे ऊपर से ना वो जो हमने ली थी चद्दर, जो ग्रीन चद्दर जो होती है वो हमने ढकने के लिए ली थी, वो एक दिन ऐसा ओले आंधी तूफान इतना आया था, वो भी उड़ के हवा में पता नहीं कहाँ चली गई है। तो ये देखिए ऊपर जाल जो खुला है उसमें से कितना रेत धूल मिट्टी जो है वो आती है। और मतलब आज ये मान के चलिए इतनी कमर तोड़ मेहनत जो हर चीज़ के लिए करनी पड़ रही है बहुत ज़्यादा। यहाँ से मैंने पानी का एक पाइप लगा लिया है और इसको मैं अच्छे से वॉश करूँगी। अच्छा, इससे या मेरी बात जो है वो अधूरी रह गई थी। ये जो वॉशिंग मशीन आप लोगों के कहने से ही मैंने जो ऑटोमेटिक ली है, दिया आप जो है उसमें परेशान जो रहते हो, टाइम बहुत ज़्यादा लगता है। तो अभी ये मैंने ले तो ली है, आप लोगों ने ये नहीं बताया कि इसका टैब क्लीनर भी होता है। टैब हर चौथे पाँचवें महीने जो इसको अच्छे से क्लीन करना रहता है। अभी मुझे ये नहीं पता है मेरी ये पैनासोनिक की है, इसका टैब क्लीनर में लिक्विड वाला यूज़ होता है कोई, या छोटी मोटी जैसे ब्रिक आती है वो यूज़ होता है, उसका मुझे कोई भी आइडिया जो है वो नहीं है। और अच्छा, कमेंट भी आया था दिए आपका ये बेड बॉक्स आपने यहाँ पे लगा दिया सिंगल बेड, आप इसको खोलोगे कैसे? तो अभी मैं आपको खोल के दिखाने वाली हूँ। इसका मुँह ना बाहर की तरफ है। ये चीज़ें हमेशा, इन चीज़ों का मैं हमेशा ध्यान रखती हूँ। ये देखिए बाहर की तरफ मुँह है, सामान आसानी से निकल जाता है और आसानी से जो है वो रखा भी जाता है। एक चीज़ कमेंट और आया था दी अपना जो है आपने ड्राइंग रूम में से जो है टीवी वाले रूम में से जो बेड हटाया है तो वहाँ भी कोई बेड जो है वो रख लो। तो जी अभी मैंने हिमांक की वजह से ही जो बेड वहाँ से मैंने हटाया था और अभी वहाँ रखने का कोई भी इरादा नहीं है। मेरे दिमाग में बहुत सारी चीज़ें फ़िलहाल जो है वो चल रही हैं और उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मुझे बहुत सारा काम जो है अभी करना है और वो का, काम करूँगी तभी जाके वो प्लानिंग मेरी जो सो बहुत कुछ मैंने सोचा हुआ है वो सारी चीज़ें जो है वो सक्सेसफुल होंगी। तो यहाँ पर किचन में मैं लग रही हूँ, दोपहर का ये टाइम है और बच्चों का स्कूल, बच्चे स्कूल से आ चुके हैं, खाना वगैरह खा चुके हैं और हिमांक का जो है डॉक्टर ने वापस जो है शाम का टाइम कर दिया है, क्योंकि दो तीन तीन दिन तो दो दिन तो वो गया ही नहीं, क्योंकि उसको जैसे लूज मोशन, बुखार सारी चीज़ें थी। और फिर जो है कल मैं परसों ही डॉक्टर ने बोला कि इसको शाम को लेके आओ, क्योंकि लू, छोटा बच्चा लू भी लगती है, तो लू की वजह से ही जो है, गर्मी की वजह से जो गर्मी लगी है उसकी वजह से जो है ये बीमार हो गया है। और फिर जो है आज मैं इसको शाम को लेकर जाऊंगी, शाम को छः बजे बोला है मैम ने। तो वरुण को तो मैं ट्यूशन छोड़ आई थी और उसको छोड़ कर आने के बाद जो है आ, मैं अपने ये छोटे मोटे काम जो है वो कर रही हूँ। थोड़े बहुत ये लंच के बर्तन है, टिफ़िन वगैरह है, इनको मैं जो है वो साथ साथ में साफ़ कर दूँगी। और उसके बाद थोड़ा सा मेरा पास टाइम होगा तो आ, मुझे जो है आ, शू रैक जो मेरी शूज़ की, मेरी जो अलमारी है, तो वो भी मुझे अच्छे से जो है वो साफ़ करनी है। अभी मुझे थोड़ा बहुत ये भी लग रहा है कि हिमांक जो है क्योंकि दो दिन उसको जैसे लूज मोशन, बुखार और ये उल्टियाँ वगैरह रही, लेकिन तीसरे दिन वो ठीक था। और आज अभी भी यानी आज दिन फ्राइडे का है और आज भी जो है हिमांक को बुखार जो है वो मुझे लग रहा है। सुबह तक तो ठीक था, अभी मैं एडिटिंग वगैरह कर रही हूँ ना, तो अभी इस टाइम जो है उसकी तबीयत फिर से जो है वो ख़राब है। और मुझे क्या लग रहा है उस, क्योंकि ना उसके मुझे ऐसा लग रहा है उसकी जाड़ जो है वो निकल रही है और उसके ना सिर्फ जैसे दिम सर में जो है वो गर्म है, हाथ ठंडे हैं, पैर ठंडे हैं, तो जाड़ निकलती है ना बच्चे की, तो ऐसा ही होता है, उसके सर में जो है वो बुखार बन जाता है, परेशान रहता है बच्चा, तो वही जो मुझे लग रहा है। और टाइम निकला निकाल के मुझे एक दो दिन में, जैसे हिमांक की तो छुट्टियां हो गई हैं, एक दो दिन में वरुण की भी छुट्टियां जो है वो हो जाएंगी, फिर टाइम निकाल के दोनों बच्चों को जो है वो इंजेक्शन भी लगना है। हिमांक को लगेगा पाँच साल वाला इंजेक्शन और वरुण को लगने वाला है दस साल वाला इंजेक्शन। हिमांक पाँच साल का हो गया है, वरुण आगे अगस्त में दस साल का हो जाएगा, तो दोनों के इंजेक्शन वगैरह भी जो है वो लगने हैं। तो मैं सोच रही हूँ तब तक जो है हिमांक की जो है एक दो दिन में तबीयत भी ठीक हो जाएगी, फिर दोनों बच्चों को जो है इंजेक्शन वगैरह लगवा के लेके आऊँगी मैं। और इस बार मैंने छुट्टियों के लिए बहुत कुछ सोचा था, ये करेंगे वो करेंगे, यहाँ जाना है वहाँ जाना है, लेकिन लगता है कि सारी प्लानिंग जो है पे जो है वो पानी फिरने वाला है, क्योंकि छुट्टियों के लिए हर कोई सोचता है कि हमें छुट्टियों में ये सब करना है वो सब करना है, लेकिन मेरे काम इतने पेंडिंग है छुट्टियों में बहुत ज़्यादा। बच्चों के इंजेक्शन लगेंगे और जब ये इंजेक्शन लगते हैं कम से कम तीन चार दिन ज़बरदस्त बुखार जो है बच्चों को रहता है। उसके बाद मुझे वरुण का एक दांत है, वो चोर दांत जो है वो निकला हुआ है, ऊपर जो एक बहुत बड़ा सा दांत है जो कि धीरे धीरे करके वो बड़ा होता जा रहा है, आगे जाके उसकी नाक में चुभने वाला है, हर चीज़ में परेशान उसको करेगा, तो मुझे उसका वो वो भी निकलवाना है। गांव में शादी भी है, परिवार में एक, वहाँ भी जाना है। तो आप ये मान के चलिए कि मेरी सारी छुट्टियाँ जो हैं इस बार ऐसे ही छुट छुट पुट छुट पुट कामों में जो है वो जाने वाली हैं। और बस यहाँ पर जो है मेरे पास टाइम था तो मैंने सोचा इस अलमारी को भी मैं अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ, क्योंकि कई दिनों से मैंने इस अलमारी को, आप लोगों ने देखा भी होगा, कई दिनों से मैंने इसको साफ़ नहीं किया है। और बच्चे जो है जब अपने हिसाब से चीज़ें करने लग जाते हैं ना तो वो सीखते तो हैं धीरे धीरे, लेकिन प्रॉपर जब मम्मी अवेलेबल नहीं होती है ना तो बच्चे अपने हिसाब से अपनी मर्ज़ी से रखते हैं। और मैं अपने हिसाब से रखवाती हूँ ना, मैं अपने मैं साथ में रहती हूँ तो वो प्रॉपर रख देते हैं। तो ये कुछ टाइम से मैंने अलमारी को साफ़ भी नहीं किया था और उन्होंने अपनी मर्ज़ी से किसी के शूज़ कहीं हैं किसी के कहीं हैं, तो इसी उस हिसाब से जो है वो रखे हुए थे। तो मैंने सोचा इसको भी मैं साफ़ कर देती हूँ, अच्छे से क्लीन कर देती हूँ और सारे शूज़ वगैरह चप्पल जूते अच्छे से मैं जो है वो लगा देती हूँ। तो यहाँ पर जो है एक जो है अलग अलग जो खाने बने हुए ना, अलग अलग रैक में मैंने एक में मेरे हैं, एक में जो हिमांक के पापा के हैं, एक में हिमांक के, एक में वरुण के हैं।
तो हमारे जो है सबके अलग अलग एक एक जो है रैक बटा हुआ और उसमें सबके शूज़ जो है वो आ जाते हैं। और ये नीचे का मैंने क्लीन कर दिया है, अब ऊपर के भी दोनों आप ये सामने देखो क्योंकि कितनी सारी मिट्टी है। क्या है, बच्चे खेल कर आते थे और नीचे से जैसे शूज़ पहने हैं या चप्पल पहने हैं तो शूज़ पहने तो बिना झड़काए अंदर रख दिए तो वो रेत लग गया, बच्चों को अच्छे से झड़काना भी नहीं आता है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें ना वो बच्चों को सिखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और इसी बीच जो है फिर हमारी भी बहुत ही ज़्यादा जो है वो मेहनत लग जाती है। और आज तो आप ये मान के चलिए क्योंकि डस्टिंग क्लीनिंग वगैरह तो, और इस वक्त जो है मैं जब मैं बर्तन साफ़ कर रही थी, आप लोगों ने शायद नोट किया हो, बाहर भी आंधी जो उस वक्त जो है वो चली हुई थी और यहाँ से निकली है छिपकली। और साथ साथ में इस पर भी जो है अच्छे से कपड़ा लगा देती हूँ। और इस मौसम में यही रहता है कि सारा दिन चाहे कितना भी कपड़ा लगा लो उतना कम पड़ता है, मतलब मौका लगा रहता है कुछ न कुछ, किसी भी टाइम जो है वो आंधी आ जाती है। दिन में आई और फिर शाम को जब मैं हिमांक को थेरेपी के लिए लेकर गई उस टाइम फिर से आ गई और मैं सामने वाला जाली का दरवाज़ा ना खुला छोड़ कर गई थी। और वरुण उस वक्त जो है वो घर पे था, तो मैंने बस ऐसे ही उसको कॉल कॉल किया नहीं कि बंद कर दो। तो आप ये मान के चलिए कल फिर से जो है वो बहुत ज़्यादा मेहनत होने वाली है। तो अभी इसको भी अच्छे से जो क्लीन कर दूंगी और व्लॉग का एंड करूंगी मैं यहीं पे। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। जो फर्स्ट टाइम विजिट करा लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। और अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा किसी वजह से, और हिमांक की अपडेट के लिए जो है अभी उसको मैं दिखा कर लेकर आऊँगी। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Thank you so much for watching my vlog. Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।